जिस किसी को भी बिल्कुल से प्लांट लगाने का आइडिया नहीं है, आपसे प्लांट्स लगते नहीं हैं तो उस इंसान से भी ये प्लांट लग जाएगा। बहुत आसान हार्डी प्लांट है। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. Friend, मैं जिस प्लांट की बात कर रही हूँ उसका साइंटिफिक नेम Asystasia Gangetica है। संस्कृत में लवणपल्ली, Foxglove इंग्लिश में और Chinese violet के नाम से इसको नॉर्मली हम जानते हैं। इस प्लांट में वाइट कलर के, लाइट येलो कलर के और लेवेंडर कलर के फ्लावर अक्सर करके देखे जाते हैं। ये एक वीडी प्लांट है। भारत जैसे देशों में ये हर जगह पाया जाता है, अफ्रीका में भी पाया जाता है। Ganga naddi के आसपास के क्षेत्रों में ये आपको आसानी से फलते फूलते देखे जा सकते हैं। एक तरीके से ये वीडी प्लांट है, यानी खरपतवार है, जो कि खेतों में अक्सर ग्रो किए हुए मिल जाते हैं, लेकिन इसको ऑर्नामेंटल तौर पर हम घर में ग्रो करते हैं खूबसूरती के लिए। और कुछ ये एक मेडिसिनल प्लांट भी है। इसके पत्ते ग्रीन कलर के होते हैं और इसका ग्रीन कलर का होना एनवायरनमेंट पर डिपेंड करता है। इस प्लांट की टहनी पर हर नॉट से रूट्स आती हैं, इसीलिए इसको ग्रो करना कटिंग से बहुत आसान होता है। पूरे साल ये फूल देता है, हर एक से डेढ़ महीने के अंतराल पर इससे आप फ्लावरिंग पा सकते हैं। इसको सीड से ग्रो किया जा सकता है। इस टाइम ये बीज बना रहा है तो बीज बनाने के बावजूद ये कभी भी फ्लावरिंग नहीं करेगा। इस प्लांट में कंटिन्यूली फ्लावर्स आते ही रहते हैं और फ्लावर के बाद बीज बनने लगते हैं, तो जब बीज बनते हैं तो इस पर फूल आना बंद हो जाते हैं, इसलिए इसके सीड पॉट को हटाना बहुत ज़रूरी होता है। फलियों के रूप में इसमें गुच्छों में Seeds बन रहे हैं, ये इसके सीड पॉड हैं और आप देख सकते हैं कि फ्लावरिंग कितनी कम हो रही है। और जो फूलों का साइज़ है वैसे भी एक से डेढ़ इंच का होता है, इसमें पांच पत्तियां होती हैं। ये लेवेंडर कलर यानी कि पर्पल कलर का प्लांट है, इसमें वाइट कलर के भी फूल आते हैं, मैं अभी आपको दिखाऊंगी। तो मैं ये दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि अगर ये बीज बनाएगा तो फिर इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। तो फ्लावरिंग वापस पाने के लिए आपको क्या करना होगा वो आप देखिए। पहले ये मैं बता दूं कि अगर इसको थोड़ा सा नमी वाले एरिया में रखते हैं तो इसका कलर डार्क रहता है। इसको फुल सनलाइट की ज़रूरत होती है। हैंगिंग बास्केट में भी आप इसे आसानी से लगा सकते हैं। ज़मीन पर लगे होते हैं तो ये ब्लू डेज़ी के प्लांट्स पूरी ज़मीन को कवर कर लेते हैं, यानी ग्राउंड क्रीपर के तौर पर पूरी ज़मीन पर फैल जाते हैं। अगर गमले में लगाया हुआ है तो इसकी हाइट चार फीट तक पहुंच सकती है। मैंने तो गमलों में भी लगाया है, ग्रो बैग में भी लगाया है, हैंगिंग बास्केट में भी लगाया है और मैंने तीनों कलर ग्रो कर रखे हैं। लकीली वाइट कलर का प्लांट तो खुद ही निकल आया था, तब से मैं इसको मेंटेन करके रखती हूँ, कभी भी मरने नहीं देती हूँ। लगाया तो मैंने सिर्फ प्लेन पर्पल कलर का था, लेकिन इसके बीच में पता नहीं कैसे ये वाइट निकल आए। तब से मैं इसको सहेज कर रखती हूँ और वाइट वाइट की कटिंग एक अलग कंटेनर में ग्रो करती हूँ, जिससे कि मुझे पता रहे कि इसमें वाइट कलर की फ्लावरिंग होगी।
एक काम और करती हूँ कि मैं इसके जो बीज होते हैं, उन बीज को जो वाइट कलर के होते हैं, उन्हें अलग ग्रो करती हूँ और जो पर्पल कलर के होते हैं, उन्हें अलग ग्रो करती हूँ। इसी तरीके से मैंने हज़ारों प्लांट बना रखे हुए हैं और अगर कोई माँगता है तो मैं उसके साथ शेयर भी कर लेती हूँ। हाँ, मैंने प्लांट्स आज तक सेल नहीं किए हैं। इसके सीड पॉट कुछ पककर तैयार हो गए हैं। ये ब्राउन कलर के सीड पॉट हैं, इसकी फलियां हैं और ये स्प्लिट होती हैं तो इसमें टक टक आवाज़ आती है और बड़ी दूर तक ये पहुंच जाती हैं। चट चट की आवाज़ से आपको ये लगेगा कि कहीं कंकड़ गिर रहे हैं। इस तरीके से ये चटकती हैं और आसपास के गमलों में खुद ही फैल जाती हैं। इसके बीज बड़े साइज़ के ब्लैक कलर के चपटे चपटे से होते हैं। फ़िलहाल ये मैंने कुछ कच्ची सी तोड़ी है, इस वजह से इसमें ये देखिए ये अभी टूट नहीं पाई थी, वरना आप देख भी नहीं पाएंगे कब ये स्प्लिट हो जाएगी और चटक कर दूर गिरेगी। सीड पॉट बनते देखना अच्छा तो लगता है, लेकिन फ्लावरिंग रुक जाती है, इसलिए ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। अगर आपको थोड़े बहुत सीड्स चाहिए हों तो एक दो टहनी पर छोड़ दीजिए और बाकी का आपको एक काम करना होगा दोबारा फूल पाने के लिए फ्रेंड्स, इसकी आपको करनी होगी प्रूनिंग। बीज इसके आप देख सकते हैं, जब भी मैं इसको तोड़ती हूँ तो मैं किसी न किसी पॉट के अंदर ग्रो कर देती हूँ। सीज़न होने पर अपने आप ही ये निकल आते हैं, वरना सीड से ग्रो करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको छोटी से छोटी कटिंग भी मिल जाती है तो उससे आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। सीड से ग्रो करने का प्रोसेस थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन कटिंग से जैसे ही आप ग्रो करेंगे ये पचास दिन के अंदर आपको फ्लावरिंग देने लगेगा, यानी कि डेढ़ महीने के अंदर ये आपको फूल भी दे सकता है प्लांट लगाने के बाद। जब तक इस पर ये सीड पॉट बने रहेंगे तब तक इस पर फ्लावरिंग को रोके रहेंगे, इसीलिए इसके सारे सीड पॉट को मैं कट करके हटा दे रही हूँ और जितने भी मेरे पास प्लांट्स हैं उन सब पर मैं सॉफ्ट प्रूनिंग भी कर सकती हूँ, हार्ड प्रूनिंग भी कर सकती हूँ। और लेकिन मैं इसको अभी ग्रो नहीं कर रही हूँ, मेरे पास हज़ारों प्लांट हैं। ये देखिए आप जड़ें जिनके ज़रिए ये ज़मीन पर भी फैलते जाते हैं, पकड़ बना कर रखते हैं, इसीलिए इसको कोई भी ग्रो कर सकता है। एक पॉट की मैंने इससे पहले अभी दो चार दिन पहले कटिंग की थी, इस मैंने कंटेनर में लगाया हुआ था। ये मेरी पड़ोसन आंटी ने मुझसे मांगा था तो मैंने उनके लिए ये कटिंग ग्रो की है और ये तीनों कंटेनर उनको मैं गिफ्ट करने वाली हूँ। और एक में मैंने लॉलीपॉप प्लांट को लगाया है और ये Chinese violet है और एक में मैंने रियो प्लांट को लगाया है। उन्होंने मिट्टी भर के ही ये कंटेनर्स दिए थे तो मैं उन्हें गिफ्ट करूँगी। और ये वाइट वाले को ना आप जैसे कि एक गुलदस्ता बनाते हैं, इस छोटी छोटी सी इसके फ्लावर्स को तोड़ लीजिए कटिंग के समेत और किसी एक छोटे से पॉट में ग्रो कर दीजिए तो वाइट वाइट कलर के बंचेस ये बहुत खूबसूरत लगते हैं। इन्हें इकट्ठा करके ना छोटे छोटे क्यूट प्लांटर में लगाइए, ये बहुत क्यूट लगते हैं। ज़्यादा फर्टिलाइज़र बिल्कुल नहीं मांगते हैं। मैं छः से सात महीने में इसमें कोई भी खाद दे देती हूँ, नाइट्रोजन बेस खाद डालती हूँ और फ्लावरिंग के लिए आप पोटेशियम वाली खादें इसको दे सकते हैं। और ये देखिए वेरीगेशन, ये एक वेरीगेटेड प्लांट है और इसको हैंगिंग बास्केट में या छोटे-छोटे कंटेनर में लगाइए, कटिंग से लगाइए तो ये कितने अच्छा वेरीगेशन देता है। और साथ में इसमें भी पर्पल कलर के फ्लावर्स आते हैं। तो फिर ये इजी टू ग्रो है, इजी टू केयर है, लो मेंटेनेंस है, कहीं पर भी आप चले जाइए और इसको लगाकर छोड़िए। एक बार अपने गार्डन में लगाएंगे फिर कभी भी ग्रो करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हार्ड प्रून कर देंगे तब भी नहीं मरेगा। किसी भी सीज़न में हार्ड प्रूनिंग कर दीजिए, ये बहुत आराम से चलता रहेगा, चलता रहेगा। लेकिन क्योंकि मुझे इसको फ्लावरिंग पर लाना है इसलिए मैं यहाँ पर वर्मी कंपोस्ट एक मुट्ठी डाल दे रही हूँ। कंटेनर को इस तरीके से हिला दे रही हूँ। जब वाटरिंग करूँगी तो ये धीरे-धीरे प्लांट को मिलती रहेगी। प्रूनिंग तो मैंने कर ही दी है और अब इस पर दोबारा से न्यू न्यू शूट्स आएंगे और ये प्लांट रीग्रो करेगा, यानी कि फूलों से भर जाएगा, गुलदस्ता बन जाएगा। मेरी ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।